नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप सब कुशल पूर्वक होंगे। जय सतगुरु श्री माली जी की जय, जय सतगुरु श्री नाथी राम वाल्मीकि की जय, जय शमशान काली। मैं Bhagat Naresh Kumar Panchal अपने महाकाली चैनल में आप सभी भाइयों का, आप सभी बहनों का, आप सभी बुजुर्गों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। मैं भगत नरेश कुमार पांचाल आज आप सब भाइयों के लिए एक पितर सेवादार की ऐसी अजीब साधना लेकर आया हूं, जिसके साथ आप माई मदान वाली को, माई पाथरी वाली को, माई नथिया को, माई शाम कौर को, माता सैडो को अपने नत पितर सेवादार के साथ जोड़े में चला सकते हो, अपने घर के देवताओं को भी चला सकते हो और इसकी सवारी अपने शरीर पर बुला सकते हो, हर कार्य करवा सकते हो। लेकिन भलाई के काम करने चाहिए हमेशा, गलत काम कभी ना करे। अगर गलत काम करोगे, गलत काम का नतीजा हमेशा गलत ही होता है, ये ध्यान रखना। जितना भी हो सके भलाई का काम करो, जितना ज़्यादा भलाई का काम करोगे पितर सेवादार उतना ही आपके काम करता चला जाएगा। लेकिन नेक काम करे, ईमानदारी से काम करे और अपने गुरु की इजाज़त से करे, गुरु के आशीर्वाद से करे। गुरु हो तभी छेड़े, अगर बिना गुरु के कोई मंत्र, कोई तंत्र, कोई जंतर चलाते हो तो अपनी हानि और लाभ के स्वयं जिम्मेवार बनोगे। मैं पहले कह रहा हूँ, क्योंकि बिना गुरु के ना तो कोई मंत्र चलता, ना कोई तंत्र चलता, ना कोई जंतर चलता। गुरु की तो आपको कदम कदम पर जरूरत पड़ेगी। जो लोग अपने गुरु की बुराइयां करते हैं, जो लोग अपने गुरु के पीठ पीछे चुगली करते हैं, जो लोग अपने गुरु को बुरा भला करते हैं, जो लोग अपने गुरु को गलत बोलते हैं, जो लोग अपने गुरु को अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं, वो गुरु का कुछ नहीं लेते, वो अपना ही खो रहे हैं। क्योंकि आपने सत्संग में भी सुना होगा, कहीं बड़े बड़े सत्संग में भी आप गए होंगे, कहीं मान लो आपने किसी किताब में भी पढ़ा होगा, जो लोग अपने गुरु की निंदा करते हैं, जो लोग अपने गुरु की कटवी करते हैं, जो लोग अपने गुरु की पीठ पीछे खंजर घोंपते हैं, जो मुंह पे मिठ्ठे बने रहते हैं पीठ पीछे खंजर घोंपते हैं, वो कुछ नहीं है, वो अपने गुरु के पाप है वो अपने सिर पे ले रहे हैं। जो मान लो गुरु ने कोई गलत काम किया होगा वो भी अपने सिर पे ले रहे हैं। वो सिर्फ गुरु की नज़रों में गिर रहे हैं और कुछ नहीं है। गुरु का कुछ नहीं दे रहे, वो अपने ही खून लग रहे। बर्बाद होएंगे, ज़रूर होएंगे, आज नहीं होएंगे तो कल होएंगे। इसलिए भाइयों मैं तो आप लोगों से यही कहूँगा कि कभी भी गुरु के बारे में गलत ना सोचो। गुरु कैसा भी हो, किस जिसका भी गुरु जो भी है, कभी अपने गुरु के बारे में गलत ना सोचो। अपने गुरु को गाली ना दो, अपने गुरु की निंदा ना करो, अपने गुरु की चुगली ना करो, अपने गुरु के पीठ पीछे वार ना करो। कभी भी गुरु के साथ धोखा ना करो, क्योंकि गुरु के साथ धोखा कर रहा है तो सात जन्म में भुगतना पड़ जाएगा। इसका तो मार सात जन्मों तक पड़ेगी। या तो आप किसी को गुरु ना बनाओ, गुरु बनाओ तो उसको दिल से बनाओ, पर अपने गुरु की कभी भी निंदा ना करो। गुरु हमेशा गुरु होता है, गुरु कैसा भी हो गुरु गुरु ही रहेगा। अगर आपने उसको गुरु बनाया है तो सोच समझ कर बनाया होगा, लेकिन ये नहीं है कि गुरु सारा कुछ एक ही दिन में दे देगा। एक दिन में किसी से नहीं मिलता भाई। हमने भी मेहनत करी है, धक्के खाए हैं, धक्के खा के मिलते हैं, सालों लग जाते हैं भगत बनने में। भगत बनना कोई बच्चों का खेल नहीं है। कुछ लोग दावे करते हैं हम मसाने की सिद्धि करवा देंगे, हम शमशान की सिद्धि करवा देंगे, हम शमशान काली सिद्धि करवा देंगे। ये कोई तुम्हारी बुआ की छोरी नहीं है जो ऐसी करवा दोगे, कोई घर की रिश्तेदारनी नहीं है तुम्हारी जो ऐसे उठाया और करवा दिया। इसको बिजनेस ना बनाओ भाई।
इसको रोजगार ना बनाओ, इसको सोच समझ के दो। अगर किसी को, अगर मान लो भगवान ने आपको शक्ति बख्शी है, अगर भगवान ने आपको ताकत बख्शी है, तो किसी ऐसे को तो दो जो इसकी कदर को समझे, जो इसकी मान को समझे। यानी तुम ऐसे गधे घोड़े उठाई गुरु को उठा उठा के माता मसाणी की सिद्धि करवा रहे हो, माता शमशान काली की सिद्धि करवा रहे हो। अरे ये लोगों का नाश ही करेंगे। कल को किसी का नुकसान कर दिया या इसी ने नुकसान कर दिया या इन्होंने किसी का नुकसान कर दिया, उसका दंड कौन भुगतेगा, ये बताओ। तो इसलिए माता मसाणी की सिद्धि और माता शमशान काली की सिद्धि और बाबा बुलाकी की सिद्धि, बाबा कलवा पवन की सिद्धि अगर किसी से करवाओ तो दस बार सोच समझ के करवाओ, क्योंकि ये चारों शक्तियाँ इतनी खतरनाक, इतनी पावरफुल है। अगर किसी की गलत हाथ लग गई तो अगले का नाश कर देगा, अगर उसने गलती कर दी तो उसका नाश हो जाएगा। बस ये ध्यान रखना, अगर आप किसी से सिद्धि करवा रहे हो तो सोच समझ कर करवाए, जांच कर करवाए। ये ना सोचे भी पैसों के लालच में आज भाई गधे घोड़े आ रहे हैं, भाई दे रहे हैं, जो देखा जाएगा जो होगा करो भाई, और अपना जो इतने नोट आ रहे हैं आना तो ऐसा ना करना भाई। सिद्धि है, सिद्धि कभी मजाक नहीं होती, इसको कभी मजाक में ना लेना। इसका जितना भी हो सके सोच समझ कर इस्तेमाल करे। अगर सिद्धि कई बार अपने ऊपर भी उल्टी पड़ जाती है, अगले के ऊपर भी उल्टी पड़ जाती है, इसको कभी मजाक में ना ले, क्योंकि मेरे को पता है यूट्यूब पे ऐसे ऐसे पागल पड़े हैं, ऐसे ऐसे मूर्ख लोग पड़े हैं जो सिद्धि को एक मजाक समझते हैं। इसको कभी भी मजाक की चीज़ ना समझे, और ना ये मजाक है और ना ये मजाक हो सकता, क्योंकि माता मसाणी कोई छोटी मोटी शक्ति नहीं है, शीतला मसाणी है, बहुत खतरनाक शक्ति है, शमशान काली कोई खतरनाक शक्ति है, कोई मामूली शक्ति नहीं है। महाकाली जो जगत जननी, वो भी कोई छोटी मोटी शक्ति नहीं है भाई। बाबा कलवा पवन खरदोनी वाला, बाबा बुलाकी, माता नथिया, बाबा सबल सिंह बावरी, बाबा केसरमल बावरी, ये कोई छोटी मोटी शक्ति है ना समझो इसको, कोई मजाक नहीं होता, बच्चों का खेल नहीं है कि जिसको चाहे आ जाओ भाई हम देंगे, हमारे से आके मिले, हमारे से संपर्क करे। अरे भाई शक्ति दो उसको दो जो इसका इस्तेमाल को, इसके इस्तेमाल सही ढंग से करे, जो इसकी वैल्यू को समझे, जो इसकी कीमत को समझे। ऐसे गधे घोड़े इकट्ठे करके शक्तियाँ ना दो। इसलिए भाई गुरु भी सोच समझ कर बनाए और चेला भी सोच समझ कर बनाए। हर ताड़ी कभी एक हाथ से नहीं बजती, ताड़ी हमेशा दोनों हाथों से बजती है। अगर चेले में कमी है तो गुरु में भी कमी होगी, अगर गुरु में कमी है तो चेले में भी कमी होगी, अगर गुरु में कमी आई तो चेले की वजह से भी आएगी। ये ध्यान रखना हमेशा, क्योंकि सारा खोट गुरु का नहीं होता, कुछ खोट चेलों का भी होता है। कुछ चेले जल्दबाज ज़्यादा होते हैं, वो चेले सोचते हैं फटाफट आगे बढ़ जाए, फटाफट आगे चले जाएं, फटाफट आगे चले जाएं और जल्दी जल्दी नोट कमा ले, जल्दी जल्दी करोड़पति बन जाए। ऐसा कुछ नहीं है भाई, सोच समझ कर कदम रखे, भगताई है ये। अगर एक गलती सात जन्मों तक भुगतनी पड़ जाएगी, सात जन्मों तक, क्योंकि मैंने दुनिया देख रखी है भाई, दुनिया आती है हमारे पास, बड़े बड़े खिलाड़ी देख रखे हैं जो दावे करते हैं लेकिन फिर बाद में फुस हो जाते हैं वो। इसलिए भाई गुरु बनाए सोच समझ कर, चेला भी बनाए दस बार सोच कर, क्योंकि कमी चेले में भी बहुत होती है। ऐसे ऐसे चेले पड़े हैं, आएंगे लालच में, स्वार्थ में आते हैं, वे फटाफट हम भगत बन जाए और फटाफट गदियाँ लगाए और फटाफट नोट कमाए। उनको किसी की भलाई से कोई मतलब नहीं।
किसी के रोजगार से, किसी के काम काज से कोई मतलब नहीं, उनको तो अपने से मतलब है बस। तो इसलिए भाई कभी भी दावा ना करे यूट्यूब के ऊपर कि मैं मिलूँ, मैं करवाऊंगा तुम्हारे से मसाणी की सिद्धि, मैं करवाऊंगा तुम्हारे से शमशान की सिद्धि, मैं करवाऊंगा इसकी सबल सिंह की सिद्धि, मैं करवाऊंगा कलवा पवन की सिद्धि, मैं करवाऊंगा बाबा बुलाकी की सिद्धि। नहीं, दस बार सोचो पहले, विचार करो कि वाकई में चेला को मैं अगर शक्ति दे रहा हूँ, ये इसको रखने लायक है कि नहीं है, ये इसको संभाल पाएगा कि नहीं संभाल पाएगा, कहीं ऐसा ना हो वो अपना भी नुकसान करे और दूसरे का भी नुकसान करे। तो इसलिए भाइयों मैं तो हाथ जोड़कर यही कहूँगा कि सिद्धियों का गलत इस्तेमाल ना करे। अगर तुम्हारे गुरुओं ने तुम्हारे को कोई शक्ति बख्शी है तो उसको सही ढंग से इस्तेमाल करे और बुद्धि से इस्तेमाल करे और ज्ञान से इस्तेमाल करे, बस। अब हम मंत्र सुने। ओम आदेश आदेश गुरुजी आदेश, पितर सेवादार के साथ जागे माई मदानन, जागे माई पाथरी वाली, जागे नथिया माई, जागे शामकोर माई, जागे नगर खेड़ा, अपने भगत के ऊपर लगाओ हाजरी और चौकी पार कर दो बेड़ा। घर में रोग दोष किया कराया भेजा भिजवाया, दुख दरिद्र कारोबार में बढ़ोतरी करे। अगर मेरे बुलाए पर हाजिर ना हो तो शिव शंकर की आन, गुरु गोरखनाथ की आन, माता महाकाली की आन, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, चले मंत्र ईश्वर वाचा। यह मंत्र है दोस्तों, मंत्र एक बार और सुने। आदेश आदेश गुरुजी आदेश, पितर सेवादार के साथ जागे माता मदानन, जागे माई पाथरी वाली, जागे माई नथिया, जागे शाम को, जागे ना नगर खेड़ा, अपने भगत के ऊपर लगाए हाजिरी चौकी और पार करे कर दो बेड़ा। घर में रोग दोष किया कराया भेजा भिजवाया, दुख दरिद्र कारोबार में बढ़ोतरी करे। अगर मेरे बुलाए पर हाजिर ना होए तो आन शिव शंकर की, आन गुरु गोरखनाथ की, आन माता महाकाली की, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, चले मंत्र ईश्वर वाचा। यह मंत्र है दोस्तों, मंत्र है आदेश आदेश गुरु जी आदेश, पितर सेवादार के साथ जागे माई मदानन, जागे माई न पाथरी वाली, जागे नथिया माई, माई जा, माई शाम को जागे नगर खेड़ा, अपने भगत के ऊपर लगाओ हाजरी चौकी और पार कर दो बेड़ा। घर में रोग दोष किया कराया भेजा भजवाया, दुख दरिद्र कारोबार में बढ़ोतरी करे। अगर मेरे बुलाए पर हाजिर ना हो तो आण शिव शंकर की, आण गुरु गोरखनाथ की, आण माता महाकाली की, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, चले मंत्र ईश्वर वाचा। यह मंत्र है दोस्तों, मैंने तीन बार बोल दिया। अब आप इसकी विधि सुने। इस मंत्र को आपने मंगलवार से शुरू करना है और ग्यारह माला आपने इसकी जाप करनी है और रुद्राक्ष की माला से जाप करें। सफ़ेद ही आपका आसन होना चाहिए, सफ़ेद ही आपके कपड़े होने चाहिए। और रात्रि आठ बजे आपने शुरू करना है मंगलवार को। सबसे पहले आपने माता मदानन का भोग देकर आना है। माई मदान वाले के स्थान पर दे दे, अगर उसका स्थान ना मिले तो खाली मैदान में दे दे। माई मदानन का जो भोग है वो सुने। दो मोती चूर के लड्डू, सात पतासे, दो लौंग, दो इलायची, दो मीठे पान, दो पूड़े जो गुड़ के बनते हैं ना पूड़े, मीठे पूड़े, एक श्रृंगार का पैकेट, पांच गुलाब के फूल, एक सरसों के तेल का बना हुआ हलवा, सरसों के तेल में हलवा बना ले, आटे का बना ले चाहे सूजी का बना ले, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। सरसों के तेल का दीपक, कच्ची लस्सी बनाकर माता को स्नान करवा दे। अगर स्थान ना हो तो उसके नाम से जहाँ पे खाली मैदान है वहाँ घेर दे उसके नाम से चारों तरफ, और फिर उसके बीच में सामान रख दे, ठीक है। ये सामान आपको माता मैदान वाले का लेकर जाना है। फिर आपको क्या करना है, सेवादार के नाम से मीठे चावल, सफ़ेद चावल थोड़े से, दो पतासे, दो लौंग और देसी घी का चिराग और दो अगरबत्ती, एक पानी का लोटा वहाँ पे रखे और एक दीपक लगाए अपने सेवादार के नाम से, ठीक है। एक चौकी सजा ले, चौकी के ऊपर सफ़ेद कपड़ा बिछा ले और सेवादार के नाम से दीपक लगा के फिर उसके बाद ये भोग लगाए अंगियारी पर। अंगियारी करे, अंगियारी पर सफ़ेद चावल का भोग, पतासे, लौंग, देसी घी की अंगियारी करके अगरबत्ती लगाकर है इसका पानी का छिंटा डालकर भोग लगाएं। और जो मंत्र मैंने बताया इस मंत्र की कम से कम ग्यारह माला जाप करे, ब्रह्मचर्य का पालन करे, जमीन पर सोए, मांस मदिरा का सेवन ना करे और अपने गुरु की इजाज़त लेकर ही सेवा को शुरू करे। अगर बिना गुरु की इजाज़त से आप इस सेवा को करोगे तो अपनी हानि और लाभ के स्वयं जिम्मेवार बनोगे। इसमें मेरी कोई जिम्मेवारी नहीं होगी, मैं पहले बता रहा हूँ। और इसमें बाकी खाली सेवादार नहीं, सेवादार के साथ तो आपकी कई शक्तियाँ चलेगी। माता मदान वाली भी चलेगी, माता पाथरी वाली भी चलेगी, माता नथिया भी चलेगी, माता शाम कौर भी चलेगी, आपके घर के सारे देवता भी चल सकते हैं बाबा आपके पितृ सेवादार के साथ। इसको करके देखो, आपको जरूर फायदा होगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ और एक नई वीडियो के साथ। जय माँ काली, जय शमशान काली।